एक गांव में पायल अपने माता पिता के साथ रहती थी। पायल अभी आठ बरस की ही थी कि उसकी माँ की मृत्यु हो जाती है। उसका पिता करिश्ना दीपा नाम की लड़की से दूसरी शादी कर लेता है। दीपा की भी एक साल की छोटी सी बेटी थी जिसका नाम राधा था। दीपा कभी भी दोनों बेटियों में फर्क नहीं करती थी। दोनों बेटियां बड़ी हो रही थीं। राधा दिखने में बहुत खूबसूरत थी, लेकिन पायल दिखने में ज्यादा सुंदर नहीं थी। एक दिन बीमारी की वजह से पायल के पिता की मृत्यु हो जाती है। करिश्मा की मृत्यु की खबर सुनते ही दीपा और उसकी दोनों बेटियों पर जैसे पहाड़ ही टूट पड़ा हो। पायल, रो मत, जीना मरना तो ऊपर वाले के हाथ में है ना। हाँ राधा, तुम ठीक बोल रही हो। दीपा लोगों के कपड़े सिलाई करके घर का गुजारा करती थी। एक दिन दीपा की बहन कुछ दिनों के लिए दीपा के घर पर रहने आती है। राधा, देखो बेटी, मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आई हूँ। मारिया राधा को बहुत सारे गिफ्ट देती है और दूसरी तरफ पायल देखती रहती है, लेकिन राधा की खाला उसे कुछ भी नहीं देती। पायल को ये सब देखकर बहुत दुख होता है। वो अपने कमरे में चली जाती है और रोने लग जाती है। दीपा रोने की आवाज सुनकर कमरे में जाती है। बेटी पायल, तुम रो क्यों रही हो? क्या बात है? अम्मा, मारिया खाला मेरे लिए कोई गिफ्ट नहीं लेकर आई। ऐसी कोई बात नहीं है बेटा। तभी दीपा को उसकी बहन आवाज देती है। दीपा बहन के पास जाती है। तुम अपनी बेटी का ख्याल रखो, जब देखो उस पायल के पीछे घूम रही होती हो। उसके अपना बाप तो मर गया और ये मुसीबत तुम्हारे गले डाल गया। लेकिन दीदी, पायल भी तो मेरी बेटी है ना। उसके बाद मारिया दीपा के इतने कान भरती है कि दीपा का पायल के साथ रवैया ही बदल जाता है। कुछ दिन के बाद मारिया चली जाती है। पायल, मैं और राधा जरा मार्केट जा रही हैं, हमें देर हो जाएगी, तुम खाने पर हमारा इंतजार मत करना। पायल को माँ की बात सुनकर बहुत दुख होता है। कुछ दिन ऐसा ही चलता रहता है। पायल, मैं और राधा जरा साथ के गांव में मेला है, उधर जा रही हैं। तुम घर की सफाई जरा अच्छे से कर देना। माँ, आजकल आप जहाँ भी जाएं मुझे अपने साथ नहीं लेकर जाती। क्या मुझसे कोई गलती हो गई है माँ? इस काली सूरत को मैं कहाँ लेकर जाऊं? बाहर लोग मुझ पर हंसेंगे। ऐसा बोलकर दीपा अपनी बेटी राधा को लेकर मेले में चली जाती है। पायल बैठकर रोने लग जाती है।
इस दुनिया में एक ही माँ थी जो मुझसे प्यार करती थी। मुझे काले रंग की वजह से अब माँ का रवैया भी मुझसे बदल गया। अब मेरे जीने का क्या फ़ायदा? पायल गांव की नदी के पास जाती है और मरने का सोच रही होती है तो तभी उसे आवाज आती है, बेटी तुम ये क्या कर रही हो? पायल इधर उधर देखती है। ये ये मुझे बेटी करके किसने बुलाया? तभी साथ एक दरख्त पर बैठी परी पायल को अपने पास बुलाती है। बेटी, तुम इस तरह नदी में डूबकर मरने क्यों आई हो? पायल रोते हुए परी को सारी बात बताती है। रो मत मेरी बेटी। इतना बोलकर परी पायल को पेड़ पर लगी बहुत सारी साड़ियों में से एक साड़ी उतार कर देती है। ये लो बेटी, इस साड़ी को पहनते ही तुम्हें सब समझ आ जाएगा। पायल परी का शुक्रिया अदा करके घर चली जाती है। घर जाकर परी की दी हुई साड़ी पहन लेती है। साड़ी के पहनते ही पायल का रंग सफेद हो जाता है। पायल ये सब देखकर बहुत खुश होती है। तभी राधा पायल के कमरे में आती है। राधा को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। पायल, क्या क्या ये वाकई तुम हो? हाँ दीदी, मैं ही हूँ। दोनों बहनों की आवाज सुनकर दीपा भी कमरे में आ जाती है। पायल को देखते ही दीपा की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। पायल, तुम इतनी सुंदर कैसे हो गई? उसके बाद पायल अपनी माँ को सारी बात बताती है। जब दीपा को ये बात पता चलती है कि दीपा की वजह से पायल ने मरने की कोशिश की थी, उसे बहुत शर्मिंदगी होती है। मुझे माफ कर दो बेटी, मैं किसी की बातों में आ गई थी। आप हमारी माँ हो, आप माफी मत मांगो माँ, मेरा इस दुनिया में आपके सिवा कोई नहीं है माँ। उसके बाद दीपा अपनी दोनों बेटियों को एक जैसा प्यार देती है और वो सब हंसी खुशी रहने लग जाते हैं। हेलो दोस्तों, आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। शुक्रिया।